दोस्तों इस वीडियो में हम देखने वाले top five best laptops जो कि आती है तीस हज़ार रुपये की बजट प्राइस रेंज के अंदर, जिनमें आपको डिसेंट फीचर्स और कॉन्फ़िगरेशन मिल जाता है। जो भी लैपटॉप्स हमने सिलेक्ट किए हैं उनमें आप online learning, web browsing, online meetings, office work, presentation, documentation, movies and video streaming और थोड़ी बहुत फोटो और वीडियो एडिटिंग जैसे काम आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों इनमें आपको बड़ी screen, decent battery life, Ryzen three and Intel i three eleven generation जैसे processor, four G B RAM, two fifty six G B N V M E M dot two S S D और Windows operating system pre install मिल जाती है। अगर आपका बजट भी तीस हज़ार रुपए के आसपास है और आप इस बजट प्राइस रेंज में एक लैपटॉप लेने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में हम देखेंगे इन सभी के डिटेल स्पेसिफिकेशन, फीचर्स और जानेंगे इनमें से कौन सा लैपटॉप किस प्राइस में लेना सही रहेगा। So my name is Ashish and let's start the video. तो शुरुआत करते हैं नंबर पांच से। तो नंबर पांच पर आता है Asus VivoBook fifteen. यह है फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस की H D anti glare L C D display के साथ, इसमें टू हंड्रेड निट्स की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। यह है Intel Celeron N forty twenty two point eight gigahertz processor के साथ, जो दो कोर्स और दो थ्रेड्स के साथ आता है। उसी के साथ इसमें Intel U H D six hundred के इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स मिल जाते हैं। यह है twenty four hundred megahertz four G B D D R four RAM के साथ, जिसे आप ट्वेल्व जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं। उसी के साथ इसमें to fifty six G B की N V M E M dot two S S D मिलती है और एक two point five inch SATA का स्लॉट मिलता है, जिसमें आप एच डी डी या एस एस डी अपग्रेड कर सकते हैं। इसमें Windows ten operating system और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ट्वेंटी नाइनटीन के लाइसेंस वर्जन प्री इंस्टॉल मिलते हैं। इसमें multi gesture track pad, chiclet keyboard और एच डी वेबकैम मिल जाता है। कनेक्टिविटी के लिए इसमें आता है dual band WiFi, Bluetooth, H D M I port, दो U S B two point zero port और दो U S B three point zero port मिलते हैं। यह आता है two cell lithium ion battery के साथ, जिसमें सिक्स आवर का बैटरी बैकअप मिल जाता है। यह आता है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज के प्राइस के साथ। अगर आपका बजट तीस हजार से भी कम है और इन फ्यूचर आप इसे अपग्रेड भी कर सकते हैं। इसमें आपके सारे बेसिक काम आसानी से हो जाएंगे, इसलिए Asus VivoBook fifteen इन स्पेसिफिकेशन के साथ हमारे लिस्ट में नंबर पांच पर आता है। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब चलते हैं नंबर चार की तरफ। तो नंबर चार पर आता है H P two four seven G eight. दोस्तों इस लिस्ट का सबसे ज्यादा रैम और स्टोरेज इसमें मिलता है, उसी के साथ कॉम्पैक्ट डिजाइन के साथ आता है। यह आता है फोर्टीन इंचेस की H D anti glare display के साथ, जिसमें टू फिफ्टी निट्स की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। यह आता है A M D Athlon P thirty forty five B three point two gigahertz processor के साथ, जिसमें दो कोर्स और दो थ्रेड्स मिल जाते हैं। उसी के साथ इसमें वेगा टू के इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स मिलते हैं, इसमें थोड़ी बहुत बेटर परफॉर्मेंस मिल जाती है। यह आता है twenty four hundred megahertz eight G B D D R four RAM के साथ, जिसे आप सिक्सटीन जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं। उसी के साथ स्टोरेज के लिए इसमें वन टी बी की एच डी डी मिल जाती है। इसमें Windows eleven operating system pre install मिलती है। यह आता है एच डी वेबकैम के साथ। कनेक्टिविटी के लिए इसमें dual band WiFi, Bluetooth, H D M I port, R J forty five port, दो U S B three point two port और एक U S B two point zero port मिलता है। यह आता है three cell lithium ion battery के साथ, इसमें नाइन आवर्स का बैटरी बैकअप मिल जाता है। यह आता है ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज की प्राइस के साथ। प्राइस के हिसाब से इसमें ठीक ठाक स्पेसिफिकेशन मिल जाते हैं। अगर आप ज्यादा स्टोरेज और रैम चाहते हैं तो आप इसके साथ जा सकते हैं। इस वजह से H P two four seven G eight हमारी लिस्ट में नंबर चार पर आता है। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब चलते हैं नंबर तीन की तरफ। तो नंबर तीन पर आता है Acer Aspire three. यह आता है फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस की full H D T F T anti glare display के साथ। इसमें ten eighty by nineteen twenty का पिक्सल रेजोल्यूशन मिल जाता है। इसमें शानदार प्रोसेसर मिलता है। यह आता है Ryzen three thirty two fifty U three point five gigahertz के प्रोसेसर के साथ, जिसमें दो कोर्स और चार थ्रेड्स मिल जाते हैं और उसी के साथ इसमें A M D Vega three के इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स भी मिलते हैं। यह है twenty four hundred megahertz four G B D D R four RAM के साथ, जिसे आप एट जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं। इसमें to fifty six G B की N V M E S S D मिलती है, जिसे आप टू टी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं। इसमें विंडोज इलेवन ऑपरेटिंग सिस्टम का लाइसेंस वर्जन प्री इंस्टॉल मिलता है। इसमें मल्टी जेस्चर ट्रैक पैड के साथ एच डी वेबकैम भी मिल जाता है। कनेक्टिविटी के लिए इसमें आता है dual band WiFi, Bluetooth, R J forty five port, H D M I port, एक U S B two point zero port और दो U S B three point two port मिलते हैं। यह आता है two cell lithium ion battery के साथ, जिसमें एट आवर्स का बैटरी बैकअप मिल जाता है। ये thirty one thirty two thousand के आसपास देखने मिलता है, जो कार्ड ऑफर के साथ थर्टी थाउजेंड के अंदर मिल जाता है। इसमें आपको डिसेंट प्रोसेसर मिलता है, जिसमें आपके सभी बेसिक काम आसानी से हो जाते हैं, बल्कि थोड़े बहुत मॉडरेट यूजेस में भी कोई ज्यादा इशू नहीं आता। इस वजह से Acer Aspire three इन स्पेसिफिकेशन के साथ हमारे लिस्ट में नंबर तीन पर आता है। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब चलते हैं नंबर दो की तरफ। तो नंबर दो पर आता है Acer Extensa fifteen. इस लिस्ट का सबसे पावरफुल प्रोसेसर आपको इसमें मिलता है। यह आता है फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस की full H D anti glare display के साथ, जिसमें ten eighty by nineteen twenty का पिक्सल रेजोल्यूशन मिलता है। यह आता है Intel Core i three eleven generation four point one gigahertz processor के साथ, इसमें टू कोर्स और फोर थ्रेड्स मिल जाते हैं। उसी के साथ इंटेल इलेवन जनरेशन के अल्ट्रा एच डी ग्राफिक्स मिल जाते हैं। इसमें आती है twenty four hundred megahertz four G B D D R four RAM, जिसे आप एट जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं। यह आता है to fifty six G B की सेटा एस एस डी के साथ, उसे भी आप दो टी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं। इसमें moisture resistant keyboard, multi gesture track pad और एच डी वेबकैम मिल जाता है। इसमें विंडोज इलेवन ऑपरेटिंग सिस्टम का लाइसेंस वर्जन प्री इंस्टॉल मिलता है। कनेक्टिविटी के लिए इसमें आता है dual band WiFi, Bluetooth, R J forty five port, H D M I port, एक U S B two point zero port और दो U S B three point two port मिल जाते हैं। यह आता है three cell lithium ion battery के साथ और इसमें एट आवर्स का बैटरी बैकअप मिल जाता है। यह आता है थर्टी टू थाउजेंड रुपीज के प्राइस के साथ, जो कार्ड ऑफर के साथ थर्टी थाउजेंड के आसपास मिल जाता है। लेकिन इस प्राइस में इसमें Intel i three eleven generation का प्रोसेसर मिलता है, जो काफी हद तक लैग फ्री एक्सपीरियंस देता है। इसमें आप थोड़े बहुत हेवी टास्क कर सकते हैं, जैसे फोटो एडिटिंग और बेसिक वीडियो एडिटिंग वगैरह में ज्यादा इशू नहीं आता। लेकिन आप इसमें एट जी बी से ज्यादा रैम एक्सपेंड नहीं कर सकते और इसकी प्राइस की वजह से Acer Extensa fifteen इन स्पेसिफिकेशन के साथ हमारे लिस्ट में नंबर दो पर आता है। इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब चलते हैं इस लिस्ट के नंबर एक की तरफ। तो नंबर एक पर आता है Asus VivoBook fourteen. दोस्तों ये एक ऑलराउंडर लैपटॉप है, जिसमें डिसेंट फीचर्स मिलते हैं और इसे आप फ्यूचर में काफी हद तक अपग्रेड भी कर सकते हैं। ये एक कॉम्पैक्ट लैपटॉप है जिसका वेट सिर्फ वन पॉइंट सिक्स के जी है। यह आता है फोर्टीन इंचेस की full H D anti glare display के साथ, जो टू ट्वेंटी निट्स की ब्राइटनेस के साथ आता है। इसमें ten eighty by nineteen twenty का पिक्सल रेजोल्यूशन मिलता है। यह आता है Ryzen three thirty two fifty U three point five gigahertz के प्रोसेसर के साथ, जिसमें दो कोर्स और चार थ्रेड्स मिल जाते हैं। उसी के साथ इसमें A M D Vega three के इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स भी मिल जाते हैं। यह आता है twenty four hundred megahertz four G B D D R four RAM के साथ, जिसे आप ट्वेल्व जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हैं। इसमें to fifty six G B की N V M E M dot two S S D मिलती है और एक two point five inch SATA slot मिल जाता है, जिसमें आप एक्स्ट्रा एस एस डी और एच डी डी अपग्रेड कर सकते हैं। इसमें विंडोज टेन ऑपरेटिंग सिस्टम मिलती है, जिसे आप विंडोज इलेवन ऑपरेटिंग सिस्टम में फ्री में अपग्रेड कर सकते हैं और साथ में M S Office twenty nineteen के लाइसेंस वर्जन प्री इंस्टॉल मिल जाते हैं। कनेक्टिविटी के लिए इसमें आते हैं dual band WiFi, Bluetooth, H D M I port, दो U S B two point zero port और दो U S B three point zero port मिलते हैं। इसमें लिथियम आयन बैटरी मिलती है, जिसमें सिक्स आवर का बैटरी बैकअप मिल जाता है। यह आता है थर्टी थाउजेंड रुपीज के प्राइस के साथ। इसकी प्राइस थोड़ी बहुत फ्लक्चुएट होती रहती है। कार्ड ऑफर के साथ और भी कम प्राइस में मिल जाता है। इसमें आपको ऑलराउंडर परफॉर्मेंस के साथ डिसेंट फीचर्स मिलते हैं।
इसमें आपके सभी काम बिना किसी इशू के आराम से हो जाते हैं। इस वजह से Asus VivoBook fourteen इन स्पेसिफिकेशन के साथ हमारे लिस्ट में नंबर एक पर आता है। इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो दोस्तों ये थे हमारे top five best laptops जो कि आते हैं तीस हजार रुपए के बजट प्राइस रेंज के अंदर। I hope आपके थोड़े बहुत डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और अगर चैनल पर नए तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। So that's it for today. मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.